तक आपने तैरतेवे घर, होटल, पुजास्थल और बजार देखे हूं। पुजास्थल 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 देखे हूं। पुजास्थल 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 पुजा कुछ जीजे दूसरे डांकरों से अलग भी है। जैसे कि इस डांकर की मोहर पर तारीक और पते के साथ नाओ खेरे नाविक की तस्वीर बनी होती है। दोसो साल पुराने इस डांकर का हिटियांस अंग्रेजों के जमाने का है, लेकिन इसे फ्लोटिंग पोस्ट अफिस का नयाना सन 2021 में मिला। पहले, इस पोस्ट अफिस का नाम नहरू बार्ग पोस्ट अफिस था लेकिन 2017 में ततकालिक चीफ पोस्ट मस्टर जॉन सेम्यूल ने इसका नाम फ्लोटिंग पोस्ट उपिस रखवाया। अगस्ट दोजारेगारे में राज जी के ततकालिक मुख्य मंत्री उमर अब्दुल्ला और ततकालिक केंद्रिय संचार और आईटी मंत्री सचिन पाइलट ने इसका उद्गाडन किया। यह पोस्ट उपिस जिस हाउस बोड में है उसमें दो कमरे हैं एक कमरा पोस्ट उपिस के तौर पर काम करता है और दूसरा कमरा यूजियम के तौर पर संग्राले में भारती डांक के तिहांस से जुड़ी समागरी परदस्ट के लिए रख़ए हैं जो फ्लोटिंग है यह डांक गर भी हैं डल जील के आउसबोर वहां गोमने वाले परिटक अपने मित्रों परेजनों को डांक बेजने के लिए इस डांक गर का स्थानिया नागरिक इस डांक की बचत दियों का भी लाब उटाते हैं इस डांक हज में बचत काता, FD, RD जैसी से से वाय उपलब Dol यहाँ दी जाने वले अनसुदाओं में इंटरनेट सुदाओं अंतराष्टी फोन कॉल सामिल है इसके लावा फ्लोटिंग पोस्ट ओफिस के परिशर में इस टांक टिकट संग्राले हैं जिस विक्टो का विसाल संग्रा है इसके लावा आप यहाँ से पोस्ट कार्ड टिकट अस्थानिया आइटम और ग्रिटिंग कार्ड रित सकते हैं सेलानियों में इस पोस्ट ओफिस के साथ फोटो कीशन कापी परचलित हैं तो अगली बार अगर आप कस्मीर जाएं तो इस पोस्ट ओफिस को जरूर देखें और दुनिया की कलोते फ्लोटिंग टांक घर से अपने फ्रेंड्स फैमली को पोस्ट काट जरूर वेज़ें आज की वीडियो में इतना ही कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी वीडियो को लाइक और सेयर करना ना भूले चैनल पो सब्सक्राइब जरूर करें धन्युक्त